हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम Binomial Theorem अर्थात द्विपद प्रमेय के नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन के बारे में आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाले हैं। डियर स्टूडेंट्स, इस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना बहुत ही ज़्यादा होती है, क्योंकि ये सभी के सभी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आइए आज के इस लेक्चर में हम लोग सीख लेते हैं कि यह विभाज्यता वाले क्वेश्चन, डिविजिबिलिटी वाले क्वेश्चन जो हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं, इनको किस तरीके से सॉल्व किया जाता है। डियर स्टूडेंट्स, इसके पहले आपको पता है कि Binomial Theorem अर्थात द्विपद प्रमेय पर आधारित हमने कई सारे लेक्चर्स आपको प्रोवाइड कराए हैं। आशा करते हैं कि आप लोगों ने उन सभी के सभी लेक्चर्स को जरूर से जरूर देख लिया होगा। अगर आपने एक भी लेक्चर को मिस किया है मेरे प्यारे बच्चों, तो आप उन सभी के सभी लेक्चर को जरूर से जरूर देख लीजिए, क्योंकि इसमें हमने काफ़ी अच्छे से आपको डिस्कस किया है, काफ़ी अच्छे से मैंने आपके साथ डिस्कस किया, आपको समझाया है। और साथ ही साथ आपके इसी चैनल DD Mathematical Solution पर प्लेलिस्ट भी बनाई जा बनाई जा चुकी है, वहां से आप लोग बहुत ही आसानी से उन सभी के सभी लेक्चर्स को देख सकते हैं। आइए देखते हैं आज का हमारा टॉपिक जो है डियर स्टूडेंट्स को हम लोग करते हैं। आज हम लोग विभाज्यता अर्थात डिविजिबिलिटी वाले क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। इसमें का फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे लिखा हुआ है, सिद्ध कीजिए कि nine to the power n plus one minus eight n minus nine sixty four अर्थात चौंसठ से विभाज्य है। डियर स्टूडेंट्स, कोई भी नंबर किसी से विभाज्य कब होता है, कोई भी संख्या किसी से कब कटती है, आप सोच के बताओ यार। कोई भी संख्या किसी से तब कटती है जब वो उसका गुणक होती है। मीन्स अगर कोई संख्या किसी का गुणनखंड है तब वो उसको काटती है। तो जैसे अगर हमको दिखाना कि कोई संख्या चौंसठ से कटेगी तो उसके गुणे में चौंसठ आना चाहिए। अगर उसके गुणे में उसके मल्टीपल में सिक्सटी फोर आएगा तो जाहिर सी बात है कि सिक्सटी फोर उसका एक गुणनखंड हो जाएगा, चौंसठ उसका एक गुणनखंड हो जाएगा, और चौंसठ अगर उसका एक गुणनखंड होगा तो वो चौंसठ से जरूर से जरूर कटेगा। तो इसी लॉजिक का हम लोग यूज करते हैं और Binomial Theorem का यूज करके इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। ध्यान से देखिए कैसे। डियर स्टूडेंट्स, ये बताइए, चूंकि हमारा ये जो हमारे पास देखो ध्यान से नाइन की पावर एन प्लस वन लिखा हुआ है डियर स्टूडेंट्स, क्या इसको हम लोग ध्यान देना one plus eight to the power n plus one लिख सकते हैं सर? आराम से लिख सकते हैं, क्योंकि वन प्लस एट सर जी कितना होगा, नाइन होगा, और नाइन की पावर एन प्लस वन को हम वन प्लस एट की पावर डियर स्टूडेंट्स क्या एन प्लस वन आसानी से लिख सकते हैं, उसमें कोई डाउट नहीं है। अब हम लोग क्या करते हैं, इधर इसको ऐसे लिख रहे थे, इसको हम लोग एक्सपेंड करते हैं और ये लाने का प्रयास करते हैं। समझना थोड़ा सा नया क्वेश्चन है बट आपको समझ में आएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट्स। इसको हम लोग कैसे करेंगे, ऐसे नाइन की पावर एन प्लस वन लिख लेंगे, इसका एक्सपेंशन करेंगे तो क्या आएगा, n plus one C zero, one की पावर एन प्लस वन और एट की पावर जीरो हो जाएगा, सही है। और प्लस क्या होगा सर, एन प्लस वन, ठीक है, समझते चलना, n plus one C one होगा, वन की पावर एक घटेगा इसमें से तो एन बचेगा ना बच्चों, आपको कितना हो जाएगा, एट की पावर वन हो जाएगा। अब देखो मैं वन को लिखूंगा नहीं इसके बाद, क्योंकि वन की पावर एन प्लस वन फिर एक कम होके एन लगी तो वन की पावर कुछ भी लगेगी तो सबकी वैल्यू डियर स्टूडेंट्स कितनी होगी, वन ही होगी, इसलिए उसको बार बार लिखने की जरूरत नहीं है। अगला आपका आएगा एन प्लस वन, ठीक है, n plus one C two आएगा और एट की पावर टू बचेगा, plus dear students n plus one, ठीक है, n plus one C three आएगा और एट की पावर थ्री होगा, plus dot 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 n plus one C n plus one आएगा और एट की पावर एन प्लस वन हो जाएगा, सबको पता है। इस तरीके से हमने क्या किया, इसका एक्सपेंशन कर दिया। अब थोड़ा ध्यान से समझिएगा आप लोग डियर स्टूडेंट्स, यहां पर आपके पास कितना लिखा है, nine to the power n plus one लिखा है। अब n plus one C zero की वैल्यू वन होगी, इसकी वैल्यू बच्चों कितनी होगी, वन होगी, तो केवल और केवल यहाँ कितना बचेगा, वन बचेगा। One plus n plus one C one की वैल्यू कितनी होगी, यहाँ पे डियर स्टूडेंट्स इसकी वैल्यू एन प्लस वन आराम से हो जाएगी और इसकी वैल्यू वन होगी और बचेगा कितना यहाँ पर एट, सही है। अब डियर स्टूडेंट इसके बाद जितने भी टर्म्स आएंगे, जितने भी पद आएंगे, ध्यान दीजिएगा, जितने भी पद आएंगे इन सभी के सभी पदों में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो एट का स्क्वायर कॉमन मिल जाएगा। एट का स्क्वायर सभी के सभी पदों में कॉमन ले लो डियर स्टूडेंट्स, क्या बचेगा, n plus one C two बचेगा, plus n plus one C three बचेगा, n plus one C three बचेगा और एट बचेगा, प्लस ऐसे डॉट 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 बहुत सारे पद बचेंगे। देखो एट की पावर टू सब में से कॉमन क्यों हो सकते हो कि यहाँ पे आठ की घात तीन है, फिर यहाँ पर दो है, यहाँ पे तीन है, फिर चार है, पाँच है, छः है, माने आठ की घातें लगातार यहाँ पर बढ़ ही तो रही हैं। मीन्स इसके बाद वाले जितने भी पद हैं उन सभी के सभी पदों में आठ की घात दो बच्चों हम लोग कॉमन ले सकते हैं, ठीक है। देखो इसको करने से हुआ क्या, यहाँ बचा आपके पास नाइन की power n plus one is equal to one plus eight अंदर मल्टीप्लाई हुआ डियर स्टूडेंट तो हो जाएगा एट एन, है ना, एट एन हो जाएगा और प्लस में एट हो जाएगा, प्लस आठ या चौंसठ होगा डियर स्टूडेंट। और इसके अंदर जो कुछ भी बचा है इसको हम लोग थोड़ी देर के लिए के मान लेते हैं, कोई संख्या आएगी कोई मान आएगा, हमने पूरे को क्या मान लिया, के मान लिया। अब देखो ध्यान से, यहाँ कितना बचा, नाइन की power n plus one equal to eight n बचा डियर स्टूडेंट्स, और एट प्लस वन कितना बचा, नाइन इज इक्वल टू आपको यहाँ से मिल गया sixty four, sorry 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 यहाँ पर आपका जो है प्लस ही रहने दो अभी। अब हम क्या करेंगे डियर स्टूडेंट्स, इस एट वन को और नाइन को इधर लेके चले आएंगे तो हो जाएगा नाइन की power n plus one minus eight n minus nine is equal to कितना डियर स्टूडेंट, सिक्सटी फोर के आपको मिल जाएगा। आप देखो ध्यान से, यही आपको प्रूफ करना था। नाइन की पावर एन प्लस वन देखो minus eight n minus nine sixty four के अर्थात चौंसठ के गुणक में लिखा हुआ है, माने ये चौंसठ का एक गुणक है, अर्थात चौंसठ इसका एक क्या है, गुणनखंड है। और डियर स्टूडेंट्स अगर चौंसठ इसका एक गुणनखंड है तो अर्थात ये संख्या जो यहाँ पर लिखी हुई है चौंसठ से क्या होगी, भाज्य होगी, विभाज्य होगी, और हमारा जो क्वेश्चन था वो प्रूफ हो जाएगा। यहाँ पे हम एक लाइन में केवल डियर स्टूडेंट्स से लिख लेते हैं, कहते हैं उपरोक्त से, ध्यान देना, उपरोक्त से स्पष्ट है कि, स्पष्ट है कि हमारा जो नाइन की पावर एन प्लस वन है और minus eight n minus nine है, ठीक है, चौसठ का, चौसठ का एक क्या है, चौसठ का एक बच्चों क्या है, गुणक है ना, चौसठ का एक गुणक है, अतः यह, अतः यह क्या होगा, चौसठ से भाज्य होगा या कह सकते हैं विभाज्य हो जाएगा। इस तरीके से ये क्वेश्चन डियर स्टूडेंट्स क्या होता है, प्रूफ हो जाता है। काफी हद तक आपको ये क्वेश्चन जरूर से जरूर समझ में आया होगा। आइए इसी टाइप का एक क्वेश्चन और आपके साथ डिस्कस करते हैं, और एक क्वेश्चन मैं आपको टास्क में भी दूंगा जिसको आपको करना होगा, नहीं कर पाएंगे तो हम आपको बताएंगे ही, लेकिन इस टाइप के क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, एग्जाम में इनके पूछे जाने की संभावना बनी रहती है ज़्यादा से ज़्यादा, इसलिए हम इन सभी के सभी क्वेश्चन को आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए डियर स्टूडेंट्स, यहाँ कह रहा है दिखाइए कि, क्या दिखाना है, दिखाना है कि टू की power three n plus three minus seven n minus eight कह रहा है फोर्टी नाइन से विभाज्य है। फोर्टी नाइन से क्या है, पूर्णतया विभाज्य है। फोर्टी नाइन से पूर्णतया क्या है डियर स्टूडेंट्स, विभाज्य है। ऐसा इस क्वेश्चन में हमें प्रूव करके दिखाना है। देखिएगा ध्यान से क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन में कह रहा है डियर स्टूडेंट्स टू की power three n plus three minus seven n minus eight क्या है, पूर्णतया विभाज्य। देखो यहाँ पर सेवन एन है तो जाहिर सी बात है इसको हमें सेवन के पदों में तोड़ना पड़ेगा। तो देखो कैसे करेंगे डियर स्टूडेंट, इसको देखो टू की पावर थ्री अगर हम कॉमन ले लें, यहाँ n plus one minus seven n minus eight इस तरीके से लिख सकते हैं। अब डियर स्टूडेंट इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है टू की पावर थ्री और होल की पावर एन प्लस वन होता है minus seven n minus eight. कुल मिलाकर के इसको हम क्या लिख सकते हैं, देखो एट की पावर एन प्लस वन लिख सकते हैं minus seven n minus eight लिख सकते हैं। तो हमारा क्वेश्चन ये बन गया कि हमें ये प्रूव करना है कि एट की power n plus one minus seven n minus eight जो है वो फोर्टी नाइन से डियर स्टूडेंट्स क्या होगा, विभाज्य होगा, डिविजिबल होगा। तो देखिए कैसे करेंगे, आप लिखेंगे चूंकि हमारा जो एट की पावर एन प्लस वन है उसको हम वन प्लस सेवन की पावर एन प्लस वन बच्चों क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। बस देखो क्वेश्चन का तरीका थोड़ा सा बदल दिया गया था, बाकी अब सेम टू सेम क्वेश्चन वैसे ही बन गया। वहां यहाँ नाइन था, यहाँ एट था, यहाँ नाइन था, यहाँ एट है, सेवन है और एट है, तो इसलिए यहाँ पर वन प्लस सेवन की पावर एन प्लस वन का हम लोग एक्सपेंशन कर देंगे। जब इसका प्रसार करेंगे तो हमें जो चाहिए ना, जो रिजल्ट चाहिए वो हमें मिलने लगेगा। देखो कैसे, एट की power n plus one equal to n plus one C zero, अब इसकी घात मैं नहीं लगाऊंगा, सेवन की power zero plus n plus one n plus one C one और सेवन की पावर वन हो जाएगा plus n plus one C two, seven की पावर टू हो जाएगा, है ना, plus n plus one C three, seven की power three plus dot dot dot, आगे लिखने की जरूरत हमें नहीं है। बात समझ में आ रही है डियर स्टूडेंट्स, एकदम सेम टू सेम। यहां पर मैंने वन की पावर क्यों नहीं लगाई, क्योंकि उसकी वैल्यू डियर स्टूडेंट्स कितनी हो जाती, वन हो जाती, इसलिए हमने उसको बार बार लिखना उचित नहीं समझा। क्लियर है बातें, आगे बढ़िएगा।
अब डियर स्टूडेंट्स यहाँ बचेगा एट की power n plus one is equal to, इसकी वैल्यू कितनी होती है सर, वन हो जाती है। इसकी वैल्यू कितनी होती है, एन प्लस वन होती है, इंटू में डियर स्टूडेंट सेवन बचेगा ही बचेगा। अब इसके बाद जितने भी पद दिखेंगे उसमें सात की घात दो क्या होगा, कॉमन हो जाएगा। सात की घात दो जब कॉमन हो जाएगा तो क्या बचेगा, n plus one C two बचेगा, plus n plus one one plus one dear students क्या बचेगा, n plus one C three और seven plus dot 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 ऐसे बहुत कुछ बचेगा। सभी में सात की घात दो कॉमन कैसे मिलेगा, इसके पहले जैसे आठ की घात दो कॉमन मिला था तो यहाँ पे सात की घात दो है, तीन है, आगे सब में सात घात चार पाँच छः ऐसे आएगा तो सब में सात की घात दो कॉमन हो जाएगा। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे डियर स्टूडेंट्स, कितना मिलेगा, एट की power n plus one is equal to one plus multiply करोगे सेवन एन प्लस सेवन हो जाएगा is equal to, sorry equal to लगा देते हैं, प्लस सात का वर्ग कितना होगा डियर स्टूडेंट्स, फोर्टी नाइन होगा, फोर्टी नाइन। और इसको हमने कहा क्या मान लो, पूरे को के मान लो। अब देखो ध्यान से क्या बचा, थोड़ा इधर देख लीजिएगा डियर स्टूडेंट्स, एट की power n plus one is equal to देखो सात और एक आठ हो जाएगा और कितना बचेगा, सेवन एन प्लस एट बचेगा, ठीक है। और प्लस में डियर स्टूडेंट्स कितना बचा आपके पास, फोर्टी नाइन के यहाँ पर बचा था और बचा ही है। अब हम क्या करेंगे, इसको इधर ट्रांसफर कर देंगे। जब ट्रांसफर करेंगे तो एट की पावर एन प्लस वन आएगा, माइनस सेवन एन आएगा, माइनस एट आएगा, इक्वल टू फोर्टी नाइन के आ जाएगा। फिर से वही काम बना कि नहीं बना? उपरोक्त से क्या स्पष्ट हो रहा है कि एट की power n plus one minus seven n minus eight जो है वो फोर्टी नाइन अर्थात उनचास का ये क्या है, गुणक है। या दूसरे शब्दों में बच्चों हम लोग ये कह सकते हैं कि एट की power n plus one minus seven n minus eight जो है वो उसका उनचास जो है उसका एक क्या है, गुणनखंड है। इसलिए उपरोक्त से स्पष्ट है कि एट की power n plus one minus seven n minus eight जो होगा वो उनचास से पूर्णतया क्या होगा, विभाज्य होगा, पूरी तरीके से वो कट जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो इस तरह के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, कुछ कुछ आइडिया आप लोगों को लग गया होगा। और इस तरह के क्वेश्चंस आपकी बुक में होंगे, किसी भी बुक से आप लोग पढ़ रहे होंगे, उसको आप लोग सॉल्व करने का प्रयास करेंगे डियर स्टूडेंट्स, जरूर जरूर सॉल्व कर पाएंगे। इसके पीछे लॉजिक क्या है पूरी तरीके से आपको समझ में आ गया होगा। मैं हर टाइप के क्वेश्चन को आपको करके दिखाने का पूरा का पूरा प्रयास कर रहा हूं। आप लोग जैसे मेरा सपोर्ट कर रहे हैं वैसे लगातार करते रहिए। मैं आपको हर एक चीज़ बहुत ही अच्छे से पढ़ाऊंगा, परेशान ना होइए। डियर स्टूडेंट देखिए, एक क्वेश्चन आज के टास्क में हम दे देते हैं जिसको आप लोग करिएगा और मुझे बताइएगा। क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट देखिएगा, क्वेश्चन है दिखाइए कि, देखो क्या दिखाने के लिए बोल रहा है, दिखाइए कि टू की power four n minus fifteen n minus one two two five, दो सौ पच्चीस से विभाज्य है। देखते हैं आप लोग लगा पाते हैं या नहीं, लगा करके आप लोग बताइएगा, दिखाइए कि टू की power four n minus fifteen n minus one दो सौ पच्चीस से पूर्णतया विभाज्य होगा। थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे, आराम से क्वेश्चन डियर स्टूडेंट्स ये आपका सॉल्व हो जाएगा। और आशा करते हैं कि आप लोग ऐसा कर पाएंगे, इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे कि यस सर हमने इसको सॉल्व कर लिया है। जो लोग इंस्टाग्राम पे मुझे सेंड करना चाहेंगे क्वेश्चन सॉल्व करके, वो लोग सेंड कर सकते हैं। इंस्टाग्राम की जो आईडी है वो आपके ही चैनल DD Mathematical Solution के नाम से ही है, वहां पर सर्च करके आप वहां पे फॉलो करके अपनी प्रॉब्लम्स और साथ ही साथ अपनी चीज़ें हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। हो सकता है तुरंत मैं आपको रिस्पॉन्स ना दूं, लेकिन जब भी मुझे मौका मिलेगा मैं आपको रिस्पांस दूंगा, आपके साथ बात करूंगा, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। डियर स्टूडेंट्स, अगर अभी तक आप लोगों ने अपना टेलीग्राम चैनल जो DD Mathematical Solution के नाम से रन कर रहा है, जिसपे ऑलरेडी अभी लगभग साढ़े तीन हजार बच्चे जुड़ चुके हैं, अगर आप लोगों ने उस पर अभी तक अपनी उपस्थिति दर्ज नहीं कराई है, उसको आप लोगों ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि वहां पर भी मैं आपको अच्छी अच्छी चीज़ें बताता रहता हूं। कोई भी इंफॉर्मेशन होगी मैं टेलीग्राम चैनल पे दोनों जाकर के पोस्ट कर देता हूं। तो डियर स्टूडेंट्स, आशा करते हैं कि आज आज के इस लेक्चर में जो भी टॉपिक मैंने आपको पढ़ाया, जिस तरह क्वेश्चन मैंने आपको समझाया वो आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया है तो इस लेक्चर को आप लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में अपना सपोर्ट और प्यार दिखाइए, जरूर से जरूर दिखाइए, उसको दिखाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो ठीक है डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में बस इतना ही। तब तक के लिए शानदार रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते जरूर रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। All the best.